मूवीज जो इंडिया के मून मिशन से भी ज्यादा महंगी हैं, सीन्स के लिए रियल ब्लास्ट करवाना, रियल साइंटिस्ट के साथ बैठ के रिसर्च करना, mind bending plots, grand visuals और कंप्लीट रियलिज्म, ये खासियत है Christopher Nolan की मूवीज की। तो आइए देखते हैं Christopher Nolan movies के सिक्स फैक्ट्स जो उन्हें आउट ऑफ the world बनाती हैं। Christopher Nolan के ग्रैंड विजन्स को स्क्रीन पर लाने के लिए बजट्स भी काफी ग्रैंड होते हैं। Interstellar जो स्पेस एंड टाइम ट्रैवल जैसे टॉपिक्स पर बेस्ड है, वो तीन कंट्रीज में शूट हुई है with a budget of over thousand crore, यानी इंडिया के चंद्रयान टू मिशन के आठ सौ करोड़ के बजट से भी पच्चीस परसेंट ज्यादा। और याद रखिए, इस मूवी में कोई एक्चुअली स्पेस नहीं गया, बट अगर Christopher Nolan कर सकते तो वो भी करते। No fake blasts. Christopher Nolan सिर्फ असली धमाकों में बिलीव करते हैं। ये यकीन करना मुश्किल है, बट Inception के इस आइकॉनिक ड्रीम सीक्वेंस में जो धमाके आप देख रहे हैं वो सब रियल हैं। दोनों एक्टर्स कोई ग्रीन स्क्रीन के सामने नहीं है। ये एक्सप्लोजन्स पेरिस के इस कैफे के बाहर एयर कैनन्स के साथ असली में क्रिएट किए गए हैं। फिर सी जी आई यूज करके बस धमाकों को थोड़ा बड़ा बनाया गया है। और इस फैक्ट से आपको पता चल ही गया होगा, लेकिन Christopher Nolan को चाहिए रियल रिएक्शंस ओनली। तो जब भी पॉसिबल हो वो अपने एक्टर्स को रियल सिचुएशंस में डालते हैं ताकि उनके रिएक्शंस बिल्कुल ऑथेंटिक लगें। पर यह पैतरा कभी कभार एक्टर्स पर भारी पड़ जाता है। Inception में नोलन ने एक्टर्स को एक सीन के लिए घंटों अंडर वाटर रखा विद ऑक्सीजन टैंक्स ताकि वो एक्टर्स के रियल टाइम रिएक्शंस कैप्चर कर सके। Interstellar का ये स्टॉर्म सीन असली में क्रिएट किया गया था सिंथेटिक सेल्यूलोज डस्ट को हाई पावर फैन से उड़ाकर, ताकि ये सीन बिल्कुल रियल दिखे और एक्टर्स के ऑर्गेनिक रिएक्शंस कैप्चर हो सके। तो आप देख ही सकते हैं कि नोलन के हिसाब से it's about the perfect shot or nothing. उनकी मूवी का हर सीन रियलिस्टिक, ब्यूटीफुल और परफेक्ट होना चाहिए और इसके लिए वो काफी मेहनत करते हैं और करवाते भी हैं। Inception के ड्रीम लेवल थ्री पर हॉस्पिटल ब्लास्ट को परफेक्टली कैप्चर करने के लिए उन्होंने एक ट्वेंटी फीट मॉडल बनवाया था जिसे ब्लास्ट किया गया, लेकिन जब उन्हें शॉट पसंद नहीं आया तो उन्होंने फिर से मॉडल बनवाकर फिर से ब्लास्ट करवाया। एक और बार शॉट से खुश ना होने पर तीसरी बार मॉडल बनवाकर ब्लास्ट करवाया था। यही नहीं, Interstellar मूवी में एक्टर्स को रियल स्पेस सूट्स पहनाए गए और एक्चुअल रोबोट्स के साथ शूट किया गया। और जहां रोबोट्स और स्पेस सूट्स की बात आती है, Christopher Nolan make sure कि साइंस मीट्स सिनेमा। उनकी मूवीज भले ही फिक्शन हो, बट उनके रिसर्च और फैक्ट्स हमेशा एक्यूरेट होते हैं, चाहे वो स्पेस ट्रैवल के बारे में हो या ड्रीम मैनिपुलेशन। Interstellar के लिए नोलन ने रियल साइंटिस्ट किप थॉर्न के साथ काम किया। किप थॉर्न की सिर्फ एक शर्त थी, मूवी में सारी थ्योरी सच होनी चाहिए। Interstellar में mention theory of relativity, time dilation यानी टाइम का अलग अलग रेट पे चलना, ये सब साइंटिफिक रिसर्च पर बेस्ड है। और इस मूवी से साइंटिस्ट भी काफी इंप्रेस थे क्योंकि ये computer generated black hole Kip Thorne के गाइडेंस में असली साइंटिफिक फॉर्मूला के साथ बनाया गया है। तो आप समझ ही गए होंगे कि Christopher Nolan always pays attention to detail. वो अपनी मूवीज में छोटी से छोटी डिटेल्स का बहुत ख्याल रखते हैं। Interstellar के आइकॉनिक ओपनिंग सीन के लिए ये कॉर्नफील्ड प्लांट करवाए गए बिल्कुल Christopher Nolan के स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंग सिनेमैटिक इफेक्ट के लिए।
यही नहीं, मर्फी के बुक शेल्फ पर काफी स्टीफन किंग्स नॉवल रखी गई थी, जिसमें से एक the stand story है एक ग्रुप ऑफ सर्वाइवर्स के बारे में आफ्टर अ पैंडेमिक, जो इंटरस्टेलर की स्टोरी से काफी सिमिलर है। ये सारी चीजें उनकी अटेंशन टू डिटेल का ही नतीजा है। इन सब फैक्ट से एक बात तो पक्की है, if it's a Christopher Nolan movie तो पक्का मूवी धमाकेदार होगी और हर मूवी में कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट और ऐसे विजुअल्स होंगे जो सिर्फ वही बना सकते हैं। तो let us know in the comments below कि आपको क्या सबसे खास लगता है नोलन की मूवीज के बारे में।